नमस्कार दोस्तों, MS क्लास में आप लोग का स्वागत हो तो है दिल से स्वागत आई होब है कि आप लोग अच्छ होंगे और साई सलामत होंगे आज का वीडियो उनी स्टुटेंट के लिए इंपॉर्टेंट है जो भी स्टुटेंट जो है फर समेस्टर या अदर समेस्टर में हो जिसमें जो है आई पीसी मलब इंडियन पैनल कोड 1816 का एक कानून है जो कि जिसे हम लोग कहते है लाइप क्राइम इसके बारे में हम लोग जो है जानेंगे और पढ़ेंगे और यही जो है सब्जेक्ट आपका है यही और इसमें टॉपिक है आप लोगों का जो की लाइप क्राइम के डिफिनीशन मलब क्राइम होता क्या है आप राद वास्तों में होता क्या है किन-किन जूरिस ने जो है क्या कहा है मलब जो है किन एक पॉइंट पर अच्छे तरीके से और बढ़ना तरीके से ध्यान दीजेगा ठीक तभी आपको वीडियो समझ में आएगा और पूरी जानकारी आपको पसंद आएगी तो वीडियो लाइक करेगा चैनल पर नहीं हो तो सस्क्राइब करेगा बेल आइकन दबाएगा और भी क अच्छे जो है कमेंड बाक्स को कमेंड किये प्लस मैसेज भी किये परसनल जो है वाट्सप में किसार जो है इसके बारे में आप पढ़ाईए तो इसलिए मैं यसे वीडियो इस लेक्षास को ला रहा हूं ठीक तो चलिए भी स्टार्ट करतें देखते हैं इसके बारे मैं जाने किए इन्होंने क्या कहा कि क्राइम वास्तों में होता क्या है देखिए अपराद वे हैं जिन्हें तो रम मापनाती है उसमें बिधाई का होती है जो कानून बनाता है तो उनके अनुसार कहा गया कि अच्छे या बुरे का जो है मापना ही जो है आप लोग का जो है क्राइम है ठीक उनने कहा कि जो है मलब जो है गलत और जो है सही का फैसला करदा वही क्राइम है जो गलत है वो क्राइम है और जो रिखनाग्र कराई आत्मसम्मान को ठेस पहुंचाता है इन और जीज़ चीज पहुआ गया अब आगे देखे जो है according to जो है पाउल जो है भी टेपन के अनुसार जो है क्या कहा गया इनके द्वारा देखे जो है अपराधिक कानून के उलंगन में एक जान बुचकर किया गया कार या चूक बिना किसी आओ चित के अनुसार और कानून द्वारा जो है घोर अपराध या दूसकर के रूप तो यह तारीके से अच्ष्य जो है उसे हम लोग क्राइम कहते है उसे जो हम लोग अपराध कहते है इनके द्वारे ये कहा गया अपराद को परिवासित किया है उन्होंने इस सहर वजनी कानून के उलंगन में किया गया या छोड़ा गया कार या तो उसे मना करना या आदेश देना मतब इनके द्वारा कहा गया कि सारवजनिक कानून है उलंगन करना या छोड़ा गया या उसे जो है मना करना या आदेश देना के रूप में परिवासित किया गया उन्होंने अपराइब को अपनी सामाजिक समगरे छंबता में एक समगर करता कि अगर अगर क्राइम को रोगने के लिए ही सारी बाड़ी बनी है अगर ना बना होता तो क्राइम बढ़ता जाता तो आपस में लोग आपने आपको भी जो है नहीं करते हैं के रूप में परिभासित किया ब्लेक स्टोन के संपादक स्ठीपन ने परिभासा में ठोड़ा बदलाव किया है और इसे इस परकार प्रस्टुट किया है कि जो है अपराद एक अधिकार का उलंगन है जिसे बड़े पैमाने पर समुदाय के संबन में इस तरह के जो है उलंगन की बुरी प्रवेति के संदर्भ में माना जाता है ठीक यह चीज इन्होंने कहा है अब देखे जो इस्टीपन के अनुसार इस्टीपन ने क्या कहा है अपराद कानून द्वारा जो है निस्पिद होता है इनके द्वारा ये चीज़ इसमें कहा गया है अब देखे अकार्डिंग टू जो है केनी के अनुसार क्या कहा गया है अपरार गलत है जिनकी सजा डंडनी है और किसी भी जो है निजी ब्यक्त द्वारा किसी भी तरह से माप नहीं किया जा सकती या किया जा सकता है लेक कर दहाखा माफ कर सकता है क्राइम कर दो है से माप ही मिल सकती है, ऐसा नहीं कि कोई भी माप करते हैं, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक, जो ताज होता है, जिसके सर पे ताज होता है, आप समझ सकते हैं, एक अपराद कोई भी जो है आवांचनिये कार परतीत होता है जिसे जो है राज किसी घायल व्यक्त के विवेक पर उपचार छोड़ने के बज़ाए डंड देने की कारवाई शुरू करके ठीक करना सबसे सुभधा जनक मरस्तमेस्ता मतलब इनके रहा कहा गया कि कोई विवेक् अपराद की प्रैस्चित को करने का यहीं चीजिसमें होता हुआ इसलिए अपराद मिलर के अंसार देखे क्या कहा गया कि यह चूक नाम राज्द्वारा अपने नाम पर करके करके सजा देने से रोकताytyy या आदेश देता है इसे हम लोग क्राइम करते हैं इनके द्वारा यह कहा गया किसी अपराज के सामाने लच्छड यह है कि राज के पास प्रकिरिया के नियंत्रिट करने जुरुबाना माप करना या सजा देने की सकती है सजा देने के लिए पूरी तरह से आजादी है और फ्रीडम है वो दे सकता है अब इतने हैं हम लोग देखते हैं अब सारे जो है जो भी आप लोग के जूरिस्त है उन्होंने दिया था उनके बारे में हम लोग जान लिए प्रीडम के बारे में सारे लोगों के बारे में अपर्वरिवासान Meyer कोई किस्थाई परिभासा नहीं है सही बात है क्योंकि अलग अलग तरह से इपराइध को डिफाइन किया के स्थाई परिभासा थो हैं नहीं कि productivity अलग जूरुष मैंडिया जो अपने पना राय के डखता परतेग नया शास्त्री ने अपने विचार और राय के इंसार अपराज को अलग परिभासित किया है साथ ही अपराज की विशेवस्त की अलग अलग प्रकृति के कर्ण अपराज को पूरता के साथ परिभासित करने के सभी परियास बिभल रहे हैं से भी आतने की प्राइम को डिफाइन क्या गया तरीके से अलग तरीके से डिफाइन् किया ठाएगा और अभी तक ऐसे चलता आ रहा घूर 시간 को कई अप्राइग की सिमन नहीं है है परिभासा है जसमें निरेंदधर परिवार्तन होता रहता है सई बात ही इनके द्वारा बहुत बहुत ही जो है आप ल chem Ges इसकी परिभासा है जयसा माहुल रहेगा उसी के अनुसार है डिफिन जो है बन जाता है अपराद का मलब क्राइम का थिक यही चीजे नोंने काई सबसे बेस्ट डिफिनिशन हमें जो है यही लगते है एसेंसेल एलिमेंट आप क्राइम अपराज के आवसेक्तत के बारे में आप जान यह जो है आप लोग जो है डिफिनिशन के बारे में जान लिए सारी चीजे समझ लिए इसके बारे में देखे अपराद बनाने वाले मुख्तत क्या है? सबसे पहले पहले हीुमन बीइंग होना है, इंसान जरूरी अपराद करने के लिए, अपराद बनाने के लिए इंसान की जरूरत है, क्योंकि इंसान ही नहीं रहेगा तो किसके उपर जो क्राइम का चार्ज लगेगा और दूसरा देखे एविल इंटेंट आप गिल्टी माइंड on the part of a human being मैं इन की राएगो इन चार्ण कहते मना उसका बुरा इसान होना चाहिए ठीक बुरा इरा इलादा होग़ो मैं सीरिया जहां रहा है कि तबहलिए क्राइम बन शकता अगर यह नहीं रहें के थो रहा बनेगा अग टीसरा देखे any act committed to omitted in accordance with the evil intent and it forbidden by law कोई भी कार जो बुरे इरादे से किया गया हो या छोड़ा गया हो कानून द्वारा निशिद्ध है पूरे तरह कोई कार जो है बुरे इरादे से किया गया हो या छोड़ा गया ठीक और चौथा देखें इंजरी मलब चोट उस ब्यक्ति को चोट लगना चाहिए अगर चोट नहीं लगेगा तो क्राइम बने गए नहीं क्राइम डिफाइन ही नहीं होगा तो यह चार चीजे होना जरूरी है एक क्राइम को डिफाइन करने के लिए यह अप लोगों का यह है आप लोगों का इसे जानिएगा और इसे हमेशा जानते रहिएगा नहीं तो आप लोगों क्राइम को डिफाइन नहीं कर पाएंगे तो आपके साथ दिक्कत होगे ठीक अब देखें नेश्ट अब हम एक एक करके जो है समझते हैं human being क्या होता इंसान क्या हुआस्तों में होता अपराट का पहला जो है तत्व मनुष्य किसी भी गलत कार को अपराट कहलाने के लिए उसे एक इंसान द्वारा ही किया जाना चाहिए जरूरी है अगर इंसान नहीं करेगा तो अपराट नहीं बनेगा एक इंसान को एक विशेश तरीके से कार करने के लिए कानूनी ड करने में भी सच्छम होना चाहिए यह चीज में कहा गया मैंसिरिया देखे जो है क्या कहा गया अपराद का दूसरा आवस्चकत मन इस्टती या दोसी दिमाग या बुरा इरादा है मैंसिरिया सिर्थात पर उस मानसिक तत्व से है जो किसी विशेश अपराद के लिए मन इस्टत्वारा किया गया कोई भी गलत कार यदि बुरे इरादे के बिना किया गया हो तो उसे अपराद नहीं कहा जा सकता कोई कार करते समय बुरी मन्सा आवस्च होनी चाहिए मलब बुरी इरादा होना जरूरी है अगर इंसान का मैंसिरिया नहीं रहेगा बुरा को दोसी नहीं बनाता है जब तक कि उसके इरादे ना हो मलब कारी जो है अगर कोई कारी कर रहे है आपका मन नहीं नहीं है तो आपको जो है दोसी नहीं बनाता है जब तक आप लोग का मन नहीं होगा जब तक उसकारी को करने में तब तक आपको दोसी नहीं बनाता है यहीं च iota إसार मेरा मन करना यह हैं यह बहुत करुम से तो वो क्राइब नहीं माना जाएगा उनके उपड кажется लगे जो हम से करोण के लिए का इक्टर में यह क्था पॉइंट्स है रिच रिष है डंडने का आपराधिक किरादा किसी स्वेच्छिक कार या चूख मैसपस्ट होना चाहिए केनिक एंस्वार एक्टरी स्रीज मानभीय आचरड का ऐसा प्रणाम है जिसे कानून रोकना चाहता है किया गया कार ऐसा होना चाहिए जो कानून द्वारा निशित देर डंडनिये किया गया हो मलब डंडनिये होना चाहिए अपराधिक होना चाहिए जो कानून रोक रहा है जैसे कानून रोक रहा है कि किसी का मडर मत करें नहीं तो आप क्राइम क्रिमिनल कहलाएंगे तो आप मडर कर रहा है तो आप क्रिमिनल कहलाएंगे, आपके उपर क्राइम का चार्ज लगेगा, यह सिंपल नहीं बात है, यह चीज इसमें कहा गया है, तो तीहरा पॉंट यह है, एक अडिनियम में चूक भी सामिल है, यह किसी ब्यक्त पर जो है कानून द्वारा कोई करतब लगाया गया है, और उस करतब का पल करने से चूक जाता है, तो उसे भी उत्तरदाई थैराया जाता है, कोई चूक कानूनी करतब का उलंगन होनी चाहिए, यह भी चीज इसमें कहा गया है, अब नेक्ट देखें इंजरीज मलब चोट जरूरी है, चोट किसी अपरार का अंति महत्पूर या हम क चोट को किसी भी व्यक्ति के सरीन, मन, पर्तिष्ठा या संपत को अबाइद रूप से पहुंचाई गई, कोई भी छट के रूप में परिभासित किया गया, मतलब जो है, शेक्टन नमर जो है फोटिफोर को पढ़ेंगे, तो चोट के बारे में आपनों जान लेंगे, मैं आपराद है, भले ही से किसी को कोई चोट ना पहुंचे, यह भी एक अपराद, एक क्राइम है, आप गारी, आप तेज़ चला रहे हैं, भले से किसी को जो है किसी का accident हो किसी को जो है कोई problem ना हो लेकिन आपको problem हो सकती है तो ये भी एक crime है ठीक तो आज का वीडियो यहीं तक I hope है कि अच्छा लगा होगा बढ़े लगा होगा और अच्छे तरीके से बढ़े तरीके से आपको समझ में आ गया होगा ठीक थैंक यू टाटाटे केर बाबा बेस्ट अप लग हम लोगे लेंगे नेस्ट वीडियो में नेस्ट पार्ट के साथ किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहिए लेक्चर साहिए पीसे यू चाहिए जो कोई भी सब्जेक्ट हो तो आप लोग कमेंट बाक्से कम हुआ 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 हुआ